मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो यह डील 100 करोड़ रुपए में हुई है। तमिल फिल्म इंडस्ट्री में यह किसी फिल्म के लिए चुकाई गई अब तक की सबसे बड़ी रकम है। सूर्यम, सिरुथाई, वीरम, वेदालम और विश्वासम जैसी कुछ फिल्में बनाने के बाद सिवा पहली बार तमिल सुपरस्टार सूर्या के काम कर रहे हैं। फिल्म की घोषणा सितंबर में हुई थी। यह फिल्म थ्री में बन रही है, जिसे 10 भाषाओं में रिलीज करने की तैयारी है। फिलहाल इस फिल्म को सूर्या 42 फीट कहा जा रहा है। सूर्या के साथ इस पैन इंडिया फिल्म में दिशा पाटनी भी नजर आने वाली है। जानकारी के अनुसार यह फिल्म पुनर्जन्म पर आधारित होगी, जिसमें जमकर एक्शन दिखाया जाएगा। इस बीच खबर है कि पेन स्टूडियोज के मालिक जयंतीलाल गड़ा ने इस फिल्म के हिंदी राइट्स खरीद लिए हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो यह डील 100 करोड़ रुपए में हुई है। तमिल फिल्म इंडस्ट्री में यह किसी फिल्म के लिए चुकाई गई अब तक की सबसे बड़ी राशि है। सिवा के निर्देशन में बन रही इस फिल्म से लोगों को काफी ज्यादा उम्मीदें हैं। इस फिल्म को लगभग 200 करोड़ के बजट से बनाया जा रहा है। इस पीरियड एक्शन फिल्म को लेकर चर्चा है कि इसमें सूर्या पांच किरदारों में नजर आ सकते हैं। बता दें कि फिल्म की कहानी आज के समय और 1000 साल पहले घटी घटना के इर्द गिर्द बुनी गई है। इससे पहले पेन स्टूडियोज आरआरआर, विक्रम और पीएस एक जैसी फिल्में खरीद चुकी है। अब वो हिंदी में Suriya 42 फीट का भी वितरण करेंगे। गौरतलब है कि पेन ने तेलुगु फिल्म आरआरआर के हिंदी राइट्स भी 140 करोड़ में खरीदे थे। वहीं फिल्म ने हिंदी पट्टी में दो सौ चौहत्तर दशमलव तीन एक करोड़ का कलेक्शन किया था। सूर्या की बात करें तो एक्टर आखिरी बार फिल्म विक्रम में दिखे थे। इस फिल्म में उनके छोटे से रोल ने काफी सुर्खियां बटोरी थी। इसके बाद निर्देशक लोकेश कनगराज ने सूर्या के कैरेक्टर रोलेक्स को लेकर अलग से फिल्म बनाने की घोषणा।